Hello friends, welcome to our YouTube channel SP study point. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Phenol पर। Phenol organic chemistry का एक इम्पॉर्टेंट चैप्टर है जो class 12th से लेकर के आपके एमएससी, बीएससी, class 12th इन सब में एक मेजर पार्ट है। आज हम डिस्कस करेंगे Phenol पर। सबसे पहले हम Phenol समझेंगे, Phenol क्या है और किस प्रकार से हम इसका नॉमेनक्लेचर करते हैं। चलते हैं दोस्त टॉपिक की तरफ। Phenol, phenol is an aromatic compound with the molecular formula C six C six H five O H. मतलब Phenol एक एरोमेटिक कंपाउंड है जिसके साथ एक मॉलिक्यूलर फार्मूला जुड़ा है जिसका नाम है या ये फार्मूला हो जाता है C six H five O H. यही आपका Phenol है। इसका स्ट्रक्चर देखेंगे। स्ट्रक्चर आप benzene रिंग तो पहचान ही रहे होंगे, ये है benzene रिंग और इसके मेटा पोजीशन पर ओ एच ग्रुप लगा है, ओ एच लगा हुआ है और यही है Phenol जिसका फार्मूला हो जाएगा C six H five O H, इसका फार्मूला हो जाएगा। दोस्त अब हम हिंदी में समझते हैं Phenol क्या है। Phenol एक एरोमेटिक यौगिक है। Phenol एक एरोमेटिक यौगिक है जिसका अणुसूत्र C six H five O H है। यह सफ़ेद रंग का क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है। यह अल्प मात्रा में अम्लीय होता है। इस प्रकार हम Phenol को हिंदी में डिफाइन करेंगे या हिंदी में समझेंगे। इसका फार्मूला जो होता है, इसका सूत्र होता है C six H six O. ये इसका जनरल फार्मूला होता है, इसका जनरल फार्मूला होता है और इसमें ओ एच ग्रुप कंटेन होता है। इसमें क्या होता है, O H group, O H group contain होता है। Phenol क्या करता है, ओ एच ग्रुप कंटेन करता है जो कि अल्कोहलिक ग्रुप है, जिसका इसका रासायनिक नाम क्या हो जाएगा, इसका रासायनिक नाम या इसका रासायनिक सूत्र हो जाएगा C six H five O H. ये इसका केमिकल फार्मूला हो जाएगा, इसका केमिकल फार्मूला हो जाएगा। इस प्रकार से ये बें-, ये Phenol का केमिकल फार्मूला हुआ। और अगर हम बात करेंगे इसके आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर की बात, इसका आईयूपीएसी नाम क्या होगा, तो इसके आईयूपीएसी नाम में देखते हैं इसका आईयूपीएसी नाम, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर, आईयूपीएसी नाम इसका हो जाएगा carbolic acid, carbolic acid, phenolic acid और हाइड्रोक्सी benzene. ये, ये तीनों Phenol के आईयूपीएसी नाम है। ये Phenol के क्या हैं, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर, ये आईयूपीएसी नाम है। और अब हम किस इनको देखेंगे कि किस प्रकार से Phenol फॉर्मेट होता है या किस प्रकार से Phenol बनाया जाता है। आपके समझ में आ गया होगा कि Phenol क्या है। सबसे पहले फिर एक बार हम रिवीजन करते हैं टॉपिक की तरफ और समझते हैं कि Phenol क्या है। तो सिंपल सी बात, Phenol क्या है, एक एरोमेटिक कंपाउंड है जिसका molecular formula C six H five O H होता है और स्ट्रक्चर होता है benzene रिंग के मेटा या आर्थो पोजीशन पर ओ एच लगा हो और इसका केमिकल फार्मूला हो जाएगा C six H five O H. अब बात करते हैं हिंदी में इसे किस प्रकार हम लिखेंगे, तो हम लिखेंगे Phenol एक एरोमेटिक यौगिक है या Phenol एक एरोमेटिक यौगिक या एरोमेटिक कार्बनिक यौगिक है जिसका अणुसूत्र C six H five O H है। यह सफ़ेद रंग का क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है। यह सफ़ेद रंग का क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है। यह अल्प मात्रा में क्या होता है, अम्लीय होता है। benzene, अब बात करेंगे जैसे benzene जो है, benzene का सबसे सरलतम रूप, सबसे सरलतम हाइड्रोक्सिल व्युत्पन्न Phenol होता है। इसका सूत्र होता है, इसका सामान्य सूत्र होता है C six H five O H. और अगर हम benzene की प्रत-, प्रतिस्थापित विधि से benzene को हम प्राप्त करें, किस प्रकार से Phenol में हम प्रतिस्थापित करते हैं, तो इसको हम किस प्रकार से डिफाइन करेंगे। दोस्त देखिए, इसमें हम करेंगे क्या, ये रही, ये है benzene, ये है benzene और इस पे लगा है OH ग्रुप, तो इसका समान नाम क्या हो गया? Phenol. ये क्या है? Phenol है, ये Phenol है। अगर हम benzene बना करके यहाँ पे सी एच थ्री और यहाँ पर ओ एच लगा दें तो इसका नाम क्या हो जाएगा? इसका नाम हो जाएगा आर्थोक्रिसोल, आर्थोक्रिसोल या benzene, या benzene one two one two one two three four, इस प्रकार से इसकी नॉमेनक्लेचर होती है। तो इसको या तो लिखेंगे हम, इसका वैसे तो नाम हो जाएगा ऑर्थोक्रिसोल, इसे कहते हैं ऑर्थो, इसे कहते हैं मेटा, इसे कहते हैं पैरा, आर्थो मेटा पैरा। ये तीन टॉपिक जो हैं ये benzene रिंग में प्रतिस्थापित विधि पर हम काम करते हैं। तो इस प्रकार से इसका नॉमेनक्लेचर हो जाएगा। इसका नाम हो जाएगा टू मेथाइल Phenol, इसका नाम हो जाएगा टू मेथाइल Phenol. जैसे आपको पता है यहाँ पे सी एच थ्री जुड़ा है, यहाँ पे ओ एच, तो टू मेथाइल Phenol किस प्रकार से हुआ? सी एच थ्री ओ एच, यानी इसको हम फार्मूले के रूप में लिखेंगे तो किस प्रकार लिखेंगे? C six H five O H C H three. देखिए वन टू थ्री, यानी एक कार्बन और दो कार्बन, यानी एक और दो, इस प्रकार हो जाएगा टू मिथाइल Phenol. इस प्रकार से इसका नॉमेनक्लेचर हुआ। अब बात करेंगे हम इसके फॉर्मेशन पर, किस प्रकार से Phenol का फॉर्मेशन होता है या किस प्रकार से Phenol बनाया जाता है। तो अब, अब देखेंगे हम बनाने की विधि benzene से। हम देखेंगे benzene से किस प्रकार हम Phenol बनाते हैं। तो देखिए, when the benzene are, when the benzene are react with H two in the presence of heat then formed phenol. मतलब कि जब benzene को आप, जब benzene को आप एच टू ओ के साथ, एच टू ओ के साथ रिएक्शन करवाएंगे तब Phenol प्राप्त होगा। अब किस प्रकार से हम इसका रिएक्शन करेंगे ये देखते हैं। देखिए benzene, सबसे पहले आपको benzene बनाना है। आप benzene बनाएंगे, और हमें रिएक्शन करवाना है H टू ओ के साथ, benzene का एच टू ओ के साथ reaction in the presence of heat, heat की उपस्थिति में हमें प्राप्त क्या होगा, हमें प्राप्त होगा Phenol. किस प्रकार प्राप्त होगा ये हम देखते हैं। देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, ओ एच ग्रुप ऐड करना है, तभी तो आपको, आपको Phenol मिलेगा। आप यहाँ से क्या करिए, यहाँ से एच टू ओ, आप यहाँ से एक ओ एच निकाल दीजिए और यहाँ पर ऐड कर दीजिए, यानी मेटा पोजीशन पर। ये हो गया आपका Phenol. यहाँ से एक ओ निकला और एक एच निकला, ठीक है। अब यहाँ पे बचा वन एच और यहाँ पे जब एच ओ एच ग्रुप जुड़ा तो यहाँ से भी हाइड्रोजन निकला, तो आपको प्राप्त क्या हो गया, Phenol. और जो बाकी का प्रोडक्ट रह गया वो क्या, हाइड्रोजन गैस। क्या बच गया, हाइड्रोजन गैस। इस प्रकार से हमें Phenol प्राप्त हुआ। अब हम देखेंगे ड्रॉ मेथड कि ड्रॉ मेथड में किस प्रकार से हम Phenol बनाते हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे कि क्लोरोबेंजीन से, ड्रॉ मेथड में क्लोरोबेंजीन को हम एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करवाएंगे in the presence of heat at और 300 एटमॉस्फेयर पर, और तब हमें Phenol प्राप्त होगा। तो अब देखते हैं किस प्रकार से इसका रिएक्शन होगा। देखिए सबसे पहले क्लोरोबेंजीन, सबसे पहले हम क्लोरोबेंजीन बनाएंगे। ये हो गया क्लोरोबेंजीन। हमें रिएक्शन करवाना है किसके साथ, एन ए ओ एच के साथ, 623 केल्विन और 300 एटमॉस्फेयर टेम्परेचर पर। अब हमें प्राप्त क्या होगा, देखिए यहाँ से, यहाँ से जो ये एन ए है और ये सी एल है, ये निकल जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ओ एन ए, और यहाँ पे बचा क्या, यहाँ पे ओ एन ए निकला तो यहाँ क्या बच, यहाँ क्या बचा, एच सी एल, यहाँ क्या बचा, एच सी एल। अब हम क्या करेंगे कि इस H C L N A O H को, यानी इस एन ए ओ एच को क्या करेंगे, यानी सोडियम फेनॉक्साइड, इसका नाम हो जाएगा सोडियम फेनॉक्साइड, सोडियम फेनॉक्साइड।
यानी C six H five O N A, इसे कहते हैं हम सोडियम फेनॉक्साइड। और हमें प्राप्त करना क्या था, हमें तो प्राप्त करना है Phenol, और हमें अब मिल क्या रहा है, सोडियम फेनॉक्साइड। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, इस एच सी एल को, यानी इस, फिर हम करवाएंगे क्या, एच सी एल से रिएक्शन करवा देंगे, यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ फिर रिएक्शन करवाएंगे हम, और तब हमें प्राप्त होगा Phenol. देखिए किस प्रकार से प्राप्त होगा। यहाँ पे हमें मिल गया ओ एच और बाकी बच गया क्या, यहाँ से हमारा ओ एच बच गया और एन ए सी एल बाहर निकल गया, यानी ये एन ए और ये सी एल, ये आपका बाहर निकल गया, और इस प्रकार हमें मिल क्या गया, Phenol. तो ये हुई बनाने की विधि। अगले वीडियो में हम इसके केमिकल प्रॉपर्टीज़ और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ एंड यूज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।